नमस्कार दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम zerodha के kite एप्लीकेशन में आईडी पासवर्ड को कैसे लॉगिन करना है, किस तरह से आपको अगर पासवर्ड भूल गए तो फॉरगेट करके नया पासवर्ड बनाना है, Mpin कैसे बनाया जाता है, साथ ही अगर आप अपना आईडी भी भूल गए हैं तो उसे कैसे लिया जाता है, इन सारी बातों की चर्चा करेंगे। तो वीडियो के अंत तक बने रहें। तो सबसे पहले हम zerodha के kite एप्लीकेशन को ओपन कर लेते हैं। जैसे ही ओपन करते हैं तो आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस ओपन होगा। पहला जो ऑप्शन है लॉगिन टू kite, इसी वाले ऑप्शंस को आपको क्लिक करना है। ठीक है, तो जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपसे यूज़र आईडी और पासवर्ड पूछेगा। तो आपको अगर यूज़र आईडी भी भूल गए हैं तो आप क्या करिए, अपनी रजिस्टर्ड मेल आईडी पर जाइए और यहाँ पर आपको जो सब सबसे ऊपर सर्च का ऑप्शंस है, इस सर्च वाले ऑप्शंस में welcome to zerodha आपको सर्च करना है, क्योंकि जब zerodha पहले में आप पहली बार डीमेट खुलवाते हैं तो welcome to zerodha के नाम से आपको मेल भेजता है। तो हम यहाँ पे फटाक से टाइप कर लेते हैं welcome to zerodha और सर्च कर देते हैं, तो उससे रिलेटेड जो भी मेल है वो आ जाएंगे। तो नीचे देखिए, किसी भी मेल में देखिए Zerodha user I D successfully create, इस वाले मेल में हम जाते हैं। यहाँ पे हमारी यूज़र आईडी ज़रूर दी हुई होगी। देखिए यहाँ पे यूज़र आईडी और पासवर्ड दोनों दिया हुआ है। जब मैंने अकाउंट दो हज़ार अट्ठारह में ओपन करवाया था तब। तो मैं यहाँ से यूज़र आईडी को कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ से बैक जाके यूज़र आईडी पे डाल देता हूँ। ठीक, अब पासवर्ड भूल गया हूँ तो मैं forgot password के ऑप्शन को क्लिक करता हूँ। जब मैं फॉरगॉट वाले पासवर्ड को क्लिक करता हूँ तो मुझसे आईडी पूछेगा, तो मैं अपना आईडी दे देता हूँ। यहाँ पे अपना पेन नंबर देना है आपको, यहाँ पर आपको अपनी यूज़र आईडी देना है, यहाँ पर आपको अपना पेन देना है। यहाँ पर आप ईमेल आईडी पे ओटीपी मंगवाना चाहते हैं, एसएमएस के थ्रू मंगवाना चाहते हैं, तो जो जिस पर भी ओटीपी आप मंगवाना चाहते हैं वो वाला सिलेक्ट कर दीजिएगा। साथ ही यहाँ पर आपको कैप्चा, तो कैप्चा यहाँ पर फिल कर देना है और रीसेट को दबा देना है। तो हम ये सारी इन्फॉर्मेशन फिल करते हैं, उसके बाद वीडियो चालू करते हैं। तो मैंने सारी इन्फॉर्मेशन फिल कर दी। यहाँ पे मैंने मेल आईडी सेलेक्ट किया है ताकि मेरी मेल आईडी पे ओटीपी चले जाए। पहले ऑप्शन को सिलेक्ट करता हूँ तो ये मुझसे बोल रहा है कि इनकरेक्ट कैप्चा, तो कैप्चा को मैं और एक बार दोबारा से यहाँ पे इंटर कर लेता हूँ, two nine one zero two seven, फिर रीसेट करके देखते हैं। तो ये बोल रहा है कि a email I D has been send to you with the password reset link. तो अगर मैंने यहाँ पे ईमेल आईडी दिया है तो मुझे लिंक सेंड करेगा। अगर मैंने अगर मोबाइल नंबर दिया होता तो मुझे ओ टी पी भेजता और ओ टी पी का यहाँ पे ऑप्शंस ओपन हो जाता। तो हम अपनी ईमेल आईडी को ओपन कर लेते हैं। ईमेल आईडी को ओपन कर लिया और यहाँ से ऐसे रेफ्रेश कर लिया। तो ये सबसे ऊपर जो मुझे रीसेट your zerodha password का मेल आ गया है। तो यहाँ पे मैं ये मुझे मेल पे जो ये लिंक दी हुई है इसी लिंक पे मुझे क्लिक करके अपना पासवर्ड बनाना है। तो चलिए हम इसे क्लिक कर लेते हैं। क्लिक करने पर ये एक नए पेज में ओपन हो जाएगा। ओपन होने के बाद यहाँ आपको न्यू पासवर्ड देना है, रिपीट वही जो पासवर्ड यहाँ पे लिखा है वही पासवर्ड यहाँ पे देना है। साथ ही two factor pin, two factor pin को भी आप चेंज करना चाहें तो यहाँ पे सिक्स डिजिट का टू फैक्टर पिन दे सकते हैं। ठीक है, तो पर ये देना कंपलसरी है, आपको देना ही पड़ेगा। ठीक है, तो हम फटाफट पासवर्ड डाल लेते हैं, फिर सेव करते हैं। यहाँ पे मैंने पासवर्ड और पिन कंफर्म कर दिया है। ठीक है, और मैं अब यहाँ पे सेव वाले ऑप्शंस को सिलेक्ट करता हूँ। तो ये बोल रहा है कि your password has been reset successfully, login here to continue, ऐसा करके ऑप्शन आ गया है। तो अब मैं ये अपना पासवर्ड दे के देखता हूँ। मैंने पासवर्ड दे दिया है, यहाँ पे लॉगिन वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करते हैं। अब ये पिन पूछ रहा है तो मैं यहाँ पे पिन इंटर कर देता हूँ और कंटिन्यू कर देता हूँ। जैसे कंटिन्यू करता हूँ तो मुझे मेरा जो डीमेट है वो लॉगिन हो जाता है। ठीक है, और ये जो लॉगिन हुआ है kite dot zerodha dot com, यानी कि इसे ब्राउज़र में या यूज़ किया जाता है, इस पे लॉगिन हुआ है। ठीक है, तो आप अगर आपको कभी भी भविष्य में पासवर्ड चेंज करना है तो आप अपनी प्रोफाइल के ऊपर जाइएगा, my profile में जाइएगा और यहाँ पे देखिए सबसे ऊपर लिखा हुआ है पासवर्ड एंड सिक्योरिटी वाला ऑप्शन, इसी को सिलेक्ट करना है। जैसे आप सिलेक्ट करेंगे तो अपना करंट पासवर्ड डालना है, नया पासवर्ड डाल के यहाँ से आप चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे आपको ध्यान देने वाली बातें ये है कि यहाँ से देखिए अगर चेंज पासवर्ड पे करेंगे तो आपका पासवर्ड चेंज हो जाएगा, अगर चेंज पिन पे करेंगे तो चेंज पिन भी हो कर सकते हैं। यहाँ पे दो बार कंफर्म करने के बाद सबमिट कर दीजिएगा। ठीक है, कई बार आप जेड कैटेगरी के स्टॉक्स लेते हैं तब जाके वो टी ओ टी पी का बोलता है, तो आप यहाँ से टी ओ टी पी भी इनेबल कर सकते हैं। इसके लिए हम एक अलग से वीडियो बनाएंगे। अब हम kite के जो एप्लीकेशन है उसे लॉगिन करके एक बार देखते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे यूज़र आईडी है, मैं पासवर्ड देता हूँ।
यहाँ पे पिन पूछ रहा है, मैं पिन यहाँ इंटर कर देता हूँ। जैसे पिन इंटर करता हूँ तो हमारा डीमैट लॉगिन हो गया है। आप अपने kite एप्लीकेशन में कहीं पर भी पासवर्ड रीसेट का ऑप्शन नहीं है, सेटिंग में भी जाके देखेंगे तो भी आपको ऑप्शन नहीं मिलेगा। ठीक है, तो आपको kite dot zerodha dot com की जो वेबसाइट है वहीं पर लॉगिन करना है आईडी पासवर्ड से, वहीं से आप my profile में जाके पासवर्ड। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। शेयर मार्केट की ताज़ा जानकारी के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। अगर अभी तक आपने इन्वेस्टमेंट पर्पज से डीमेट अकाउंट ओपन नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर जाकर एक नया डीमेट अकाउंट ओपन करें। Thank you for watching this video.